Hello everyone, how are you? तो स्वागत करता हूं आपका dpp12 में, जिसपे हम लोग पढ़ेंगे baeyer villeger oxidation या rearrangement भी कहते हैं इसको। और ये खासा जेई एडवांस के लिए, मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, एडवांस के लिए तो बहुत ज़्यादा। तो आइए देखते हैं क्या होती है इसकी। सबसे पहले जनरल रिएक्शन को पढ़ते हैं। काफ़ी जगह ये इग्नोर मार दी जाती है, तो इसको पढ़ के जाइएगा, काम आएगी। क्या होता है बच्चों, इसमें आपको ये एल्डिहाइड या कीटोन लेते हैं, ठीक है। फिर से इसका थोड़ा वीडियो लेंथ बढ़ सकता है, लेकिन इंपॉर्टेंट है इसलिए आप टाइम दीजिएगा इसको। पर ऑक्सी एसिड के प्रेजेंस में, एसिडिक मीडियम में जब आप किसी एल्डिहाइड और कीटोन को लेते हैं तो वो ईस्टर प्लस एसिड बनाता है। जैसे जनरल रिएक्शन के तौर पे अगर मैं लिखूं तो R dash C O R double dash, ये बेटा सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं। Peroxy acid R C O O O H H plus. बेटा इस रिएक्शन की पहचान ही परऑक्सी एसिड है। जब भी क्वेश्चन में देखना कि तीन ओ वाली चीज आ रही है, तीन ओ, तो समझ जाना वो एक ही है, baeyer villeger oxidation या rearrangement. ये ऑक्सीडाइज करती है और चूंकि मैकेनिज्म में इसका rearrangement इन्वॉल्व रहता है इसलिए इसको baeyer villeger rearrangement भी कहते हैं। तो बच्चों क्या होगा यहाँ पे, ईस्टर बनेगा, R dash C O O R double dash plus R C O O H. अगर एक झटके में बात समझाने वाली है तो वो ये है कि जो तुम्हारा एल्डिहाइड या कीटोन दिया हो, समझ लेना छोटे में समझो, जो भी तुम्हारा एल्डिहाइड या कीटोन दिया हो उसमें यहां पर या यहां पर एक एक्स्ट्रा ओ ऐड कर दो। अब वो यहां होगा कि यहां होगा उसको बोलते हैं माइग्रेशन, कि कौन सा ग्रुप माइग्रेट होकर जाएगा, वो अभी हम पढ़ने वाले हैं, तो वीडियो को देखते रहिएगा, आपको समझ में आएगा कि कैसे किस तरफ ओ लगाना है। फिलहाल आपको क्या याद रखना है, छोटे में संक्षेप में अगर हम बात करें कि जो एल्डिहाइड कीटोन दिया होगा उन दोनों के बीच में आपको एक एक्स्ट्रा ओ ऐड करना है, और जो भी आपकी परऑक्सी एसिड होगी वो कन्वर्ट हो जाएगी एसिड्स में। यार हम बार बार परऑक्सी एसिड नाम बोल रहे हैं, ये परऑक्सी एसिड होती क्या है कि जब आप किसी एसिड में नेसेंट ऑक्सीजन डालते हैं तो वो परऑक्सी एसिड का जन्म हो जाता है, और उस परऑक्सी एसिड में से वापस जब वो निकल जाए तो वो वापस कार्बोक्सिलिक एसिड दे देती है। यहां पे परऑक्सी एसिड इसीलिए लिया कि ये नेसेंट ऑक्सीजन कूदकर इधर आए, बन जाएगा ईस्टर, और जो बचेगा वो क्या होगा, आर सी ओ ओ एच, वो आपको एलिमिनेट होकर मिल गया। अब यहां पे कौन कौन सी परऑक्सी एसिड सर यूज कर सकते हैं हम लोग, देखिए जैसे बेटा C H three C O O H में नेसेंट ऑक्सीजन डाला तो यहां जो मिला वो मिला acetic peroxy acid, C H three C O O H, या इसको इस तरह से भी देख सकते हैं C H three C O O O H, ये क्या होता है, परऑक्साइड होता है। तो सब में ओ सिंगल बॉन्ड ओ होगा परऑक्सी एसिड में, नाम से समझो ना बेटा, परऑक्सी मतलब परऑक्साइड इफेक्ट होगा। और क्या क्या हो सकते हैं, और C six H five C O O H, भाई कोई भी कार्बोक्सिलिक एसिड ले लो, उसमें नेसेंट ऑक्सीजन डाल दो तो वो आपकी पर ऑक्सी एसिड हो जाती है। तो मैं कुछ कॉमन वाली लिख रहा हूं, जैसे ये यूज करते हैं, ये यूज करते हैं। मोस्ट फ्रीक्वेंटली जो आस्क्ड होती है वो होती है C F three C O O H, ये बहुत ज़्यादा पूछी जाती है। जानते हो क्यों, वाई सर? क्योंकि C F three C O O minus is a very good leaving group, इसलिए जब भी baeyer villeger oxidation या rearrangement पे क्वेश्चन होगा आप अक्सर देखेंगे कि trifluoro peroxy acetic acid is usually taken as the peroxy acid. और क्या लिया जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट, इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस में लिया जाता है वो होता है M C P B A. अब बच्चा परेशान हो जाता है कि पता नहीं है क्या है, तो बेटा इसका फुल फॉर्म आप समझिए, फुल फॉर्म क्या है इसका, मेटा पे chloro, C for chloro, P for peroxy benzoic acid. जैसे ये ऊपर क्या लिखा था, परऑक्सी बेंजोइक एसिड, इसके मेटा पे अगर क्लोरो लगा देंगे तो मेटा क्लोरो परऑक्सी बेंजोइक एसिड। तो एम सी पी बी ए कभी भी लिखा हुआ आ जाए समझ जाना baeyer villeger oxidation या rearrangement हो रहा है। तो बेटा याद है क्या करना है, एक छोटी सी बात याद रखनी है कि कोई भी एल्डिहाइड कीटोन जब परऑक्सी एसिड के प्रेजेंस में रिएक्ट होता है इन दी एसिडिक मीडियम, This particular thing get oxidized to ester and the acid will be the by product. Acid कहाँ से आता है, किस, किस कार्बन से एसिड बनता है, ये जो आप, जिसका आप परऑक्सी एसिड लेते हैं। अगर आपने peroxy acid C H three C O H लिया है तो क्या बनेगी acid, C H three C O H, और एक ऑक्सीजन यहाँ से कूद के या तो इन दोनों के बीच में या इन दोनों के बीच में आ जाएगा। अब ये देखते हैं कि माइग्रेशन कहाँ होगा, कैसे होगा। Therefore we should study the mechanism of this reaction. Please have a note of this. बच्चों इसके हम लोग मैकेनिज्म देखते हैं कि आखिर कैसे हुई baeyervilliger oxidation या उसका माइग्रेशन। तो हम ऐसा करते हैं, एक कीटोन ले लेते हैं R dash C O R double dash, और इसकी रिएक्शन करवाएंगे R C triple bond O H, तो ये हमें ये दे रहा है, ये प्लस ये, ठीक। तो फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट स्टेप में क्या होगा बच्चों, जो आपने परऑक्सी एसिड ली है वो डिसोसिएट होगी R C O O minus plus H plus में। फिर जो ये कीटोन है इसके अंदर कार्बोनिल ग्रुप है, इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस है, ये बॉन्ड टूट कर इधर जाएगा, इधर जाएगा तो आर डैश, इधर सी पे पॉजिटिव, ओ पे नेगेटिव, आर डबल डैश। मैं हर चीज़ स्टेप बाय स्टेप करके दिखा रहा हूं तो आपको कोई दिक्कत ना हो। अब क्या होगा, ये जो नेगेटिव साइन वाली चीन है वो इस पे अटैक मारेगी सी पॉजिटिव पे, और ये जो एच पॉजिटिव है वो इस पे अटैक मारेगा। तो क्या मिल जाएगा अटैक मारने के बाद product, R dash single bond C, O negative पे क्या आ रहा है एच, सी पॉजिटिव पे क्या आ रहा है O O C double bond O R, और इस सी के साथ आर डबल डैश भी जुड़ा हुआ है। ये आपको एक इंटरमीडिएट मिल गया जिसमें परऑक्साइड लिंकेज है। अब सेकेंड स्टेप में देखो क्या होने वाला है। सेकेंड स्टेप में इसको एज इट इज कॉपी कर देते हैं, R dash C O H R double dash O O C O R. देख लो बच्चों, जो चीज़ ये मिली थी मेरे को एज ए इंटरमीडिएट, मैंने इसको यहाँ पे एज इट इज कॉपी कर दिया। अब यहाँ पर होगा माइग्रेशन, यहाँ पर होगा क्लीवेज। ये होता है main step and it is a slow step.
यहाँ पे बच्चों माइग्रेशन होगा। होगा क्या, कभी भी याद रखना ओ ओ के बीच का बॉन्ड टूट जाएगा और इस ओ के पास आ जाएगा, ठीक है ना। किस ओ के पास आएगा, वो जो आर सी ओ ओ जो परऑक्सी एसिड वाला था। तो ये टूट कर आपको क्या देगा, R dash C O H R double dash O पे positive plus R C O O minus. देखो R C O O minus, तो ये जो H प्लस आया वो इस O माइनस के साथ आकर जुड़ गया, यानी कि आपको एक एसिड तो मिल गया। क्लियर हो गई बात, ये वाली चीज आपको मिल चुकी है बेटा। अब यहां पर देखो, मुझे यहीं पे ये चीज बतानी है कि ये या ये, इन दोनों में से कोई एक ग्रुप बेटा माइग्रेट होके इस ओ पॉजिटिव पे आएगा। ये वाला ग्रुप या ये वाला ग्रुप, कोई एक ग्रुप माइग्रेट हो जाएगा और इस ओ पॉजिटिव पे अटैक मारेगा, so that it can result into carbocation. तो देखिए क्या होने वाला है, मान लेते हैं ये वाला जा रहा है, मान लेते हैं, अभी मान लेते हैं, अभी जब हम क्वेश्चंस कराएंगे तो आपको समझ में आएगा कौन सा ग्रुप माइग्रेट करेगा। तो R dash C O H O R double dash. अब देखिए ईस्टर से आप बहुत एक कदम दूर हैं। आपको ये जो मिला है थर्ड स्टेप में, ये जो चीज आपको मिली है थर्ड स्टेप में क्या करेंगे, मैं फिर से लिखता हूं R C O H O R double dash. बेटा यहां से H प्लस निकल जाएगा, जैसे ही H प्लस निकल जाएगा तो क्या होगा, ये जो C पे पॉजिटिव था, चूंकि यहां से गया तो ये C पे पॉजिटिव आया, यहां से जब H प्लस निकला तो ये वाला बॉन्ड टूट के इसके ऊपर गिरेगा, तो आएगा R डैश सी, C पर पॉजिटिव खत्म हो जाएगा, ये डबल बॉन्ड बना लेगा क्योंकि H प्लस गया, H का जो बॉन्ड है वो इस पॉजिटिव कार्बन के ऊपर गिर जाएगा, ओ आर डबल डैश, ये बन गया आपका ester, R dash C O O R double dash. देखो यही चाहिए था। एक बार फिर से हम लोग शॉर्ट में देखते हैं, ये कैमरा एक बार फिर से समझिए बेटा। सबसे पहले आपने परऑक्सी एसिड ली, उसका क्लीवेज दिखाया, R C triple O minus और एच प्लस में ये टूटा। अब जो आपका कीटोन था या एल्डिहाइड था उसमें कार्बोनिल ग्रुप है जिसमें आपका हेट्रोलिटिक फिजन होगा। Oxygen being more electronegative will tends to take the electron pair, तो यहाँ पे पॉजिटिव यहाँ पे नेगेटिव आएगा, H पॉजिटिव इस पे अटैक मारेगा, नेगेटिव इस कार्बन पॉजिटिव पे अटैक मारेगा, तो ये एक इंटरमीडिएट बनेगा। इस इंटरमीडिएट को एज इट इज मैंने यहाँ कॉपी किया।
अब ये स्लो स्टेप है, ये रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, जिसकी वजह से फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स फॉलो करेगा। In the presence of the H plus ये बॉन्ड क्लीव होगा और मान लेते हैं कि ये टूट के इसके पास जाता है, तो यहाँ पे O R C O O minus बचेगा और ये एच प्लस यहाँ पे अटैक कर देगा। दूसरे स्टेप में आप यहाँ देख रहे हो कि यहाँ पे वो पॉजिटिव आ गया, तो यहाँ पे माइग्रेशन होगा या तो इस स्टेप का या तो या तो इस एल्काइल ग्रुप का या तो इस एल्काइल ग्रुप का। तो मान लेते हैं आर डबल डैश माइग्रेट कर गया, तो जब माइग्रेट कर गया तो यहाँ पे कार्बोकैटायन बन गया सी पे पॉजिटिव। अभी सी को पॉजिटिव को सेटिस्फाई करने के लिए एच प्लस निकल जाएगा और उसका बॉन्ड टूट के इसके ऊपर गिर जाएगा, तो ईस्टर बन जाएगा। तो अब आते हैं हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट में, क्वेश्चंस प्लस ये सीखेंगे कि कैसे माइग्रेट करते हैं। चलिए बच्चों, ये कुछ खूबसूरत से क्वेश्चंस हैं baeyer villeger oxidation या रीअरेंजमेंट पे, आइए इसको सॉल्व करते हैं। कीटोन दिया है इधर, C F three C O H है, परऑक्सी एसिड है, यानी कि इंसर्शन ऑफ ऑक्सीजन एटम होगा। कहां पे होगा? देखो बेटा, ये सिमेट्रिकल कीटोन दिख रहा है आपको, तो सिमेट्रिकल कीटोन में तो तुम्हें ज्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है, कहीं पे भी ओ को इंसर्ट कर दो। क्या करना है? सिर्फ ओ को इंसर्ट करना है। कर दिया जी, ये बन गया ester plus C F three C O O H. यहां पे आओ, फिर से सिमेट्रिकल है, फिर से आंख बंद करो, सी ओ ओ, देख लो कितना आसान है। अब देखो ये भी सिमेट्रिकल है, लेकिन दिक्कत क्या है, यहाँ पे डाई कीटोन है, तो जब भी डाई कीटोन का केस आएगा तो हमेशा दो कीटोन के बीच में ऑक्सीजन आएगा। फिर से ध्यान से सुनिए, जब भी डाई कीटोन का केस आएगा तो ऑक्सीजन कहां इंसर्ट करेंगे? दो कीटोन के बीच में, जिसकी वजह से हमें एनहाइड्राइड की उपलब्धि होगी। तो C H three C double bond O O C double bond O C H three plus, इसकी वजह से जो होता है वो एसिड ही होता है, C H three C O H, C H three C O H, C F three C O H. तो ये क्या मिल गया आपको बेटा? इथेनोइक एनहाइड्राइड। लग रहा है ना आसान एकदम baeyer villeger? जब तक नहीं पढ़ा था तो कितना मुश्किल था और अब कितना आसान हो गया है। तो इसी तरीके से अगर आपको मेरी मेहनत, आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। और हाँ, एक बात ध्यान रखिए, जेईई मेंस एडवांस और नीट के रेस्पेक्ट पे aldol condensation और आपका Cannizzaro, ये दो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिक रिएक्शंस हैं जिस पर बेस्ड क्वेश्चंस अच्छे लेवल के आते हैं। और इन दोनों की वीडियो मैकेनिज्म्स के साथ, क्वेश्चंस के साथ, भरपूर क्वेश्चंस के साथ मैंने अपने डाली हुई है चैनल पे, आप CHEMISTRY KA SAGAR में जाके चेक कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका लिंक भी दिया है, आप जाइए क्लिक करिए और उसको देखिए और एंजॉय करिए। आइए यहां से बेटा आप लोगों को दिक्कत चालू होगी, बड़ी आसान सी दिक्कत है अगर मेरी भाषा में समझो। कीटोन के इधर मिथाइल और इधर क्या है, फिनाइल, तो आपको माइग्रेटिंग ग्रुप की प्रायोरिटी सेट करनी पड़ेगी। क्या बोला मैंने, रिपीट करेंगे वर्ड मेरे साथ, migrating group priority, migrating groups की प्रायोरिटी। सबसे पहले हाइड्रोजन को महत्व दिया जाता है, अगर वो कहीं है तो तुरंत उसको भेजेंगे। हाइड्रोजन के बाद 3 डिग्री एल्काइल, 3 डिग्री एल्काइल के बाद हम लोग त्वजा देते हैं 2 degree L, sorry, 3 degree alkyl group के बाद त्वजा देते हैं 2 डिग्री एल्काइल ग्रुप, उसके बाद फिनाइल ग्रुप और उसके बाद 1 डिग्री एल्काइल ग्रुप। बस अगर ये आपको छोटी सी बात याद है तो आप माइग्रेशन बड़ी आसानी से कर लेंगे। और भी सस्ते सुंदर छोटे टिकाऊ मेथड में जाना चाहते हो तो याद रखना, जहां पे बल्कीनेस ज़्यादा होगी, हाइड्रोजन को छोड़ के, हाइड्रोजन का अगर केस है, जैसे मान लो यहीं पे तुम्हें कीटोन दिया, एल्डिहाइड दिया होता C H three C O H, तो यहाँ पे क्या होता, C H three C O O H, insertion हो जाता ओ का। बाकी अगर हमारा 3 डिग्री 2 डिग्री देख रहे हो ये बल्कीनेस है, तो जहां पे बल्कीनेस है ऑक्सीजन उस साइड जोड़ दो। अब सी एच थ्री ज़्यादा बल्की है कि फिनाइल ज़्यादा बल्की है, ये ज़्यादा बल्की है ना, तो इसकी तरफ ओ आएगा, ओ वहीं ले जाएगा जो ज़्यादा ज़्यादा शक्तिशाली होगा। मिथाइल कहाँ, फिनाइल कहाँ, तो प्रोडक्ट इसका बनेगा C H three C O O के साथ फिनाइल। तो देख रहे हो ये ज़्यादा बल्की था, ओ इसी के साथ आया, इंसर्शन हुआ है। याद रखना अगर आपने गलती से ओ यहां ना पुट कर कर यहां पुट कर दिया तो वहीं पे आप ले डूबोगे आंसर को, खत्म हो जाएगा आंसर। सिमिलरली देखिए ये बच्चों कीटोन है, कीटोन के बगल में ये 3 डिग्री अल्काइल ग्रुप आपको दिख रहा है बच्चों, 3 डिग्री अल्काइल 1 2 3, और ये सिर्फ मिथाइल है, है ना बेटा। मिथाइल कहाँ आता है, 1 डिग्री अल्काइल के बाद भी मिथाइल आता है, तो, तो बिल्कुल लुल है यार। अब अगर लुल है और कम बल्कि है तो कौन जीतेगा, ये ज़्यादा शक्तिशाली है तो ओ वहीं ले जाएगा जो ज़्यादा शक्तिशाली है, यानी कि ओ टर्ट एल्काइल के पास आकर गिरेगा। समझ में आई बात बेटा, आसान लगी? अच्छा यहाँ का बाई प्रोडक्ट नहीं बताया, C six H five C O O H.
अब यहाँ पर एक बात बहुत इंपॉर्टेंट आपको याद रखनी है, नोट कर लेना, electron releasing group in ketone and electron withdrawing group electron releasing group in ketone and electron withdrawing group in peroxy acid will increase the rate of reaction. इस बात की गांठ बांध लेना, बहुत महत्वपूर्ण बात मैंने बताई है आपको। क्या क्या याद रखना है आपको? कीटोन में अगर इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है, ठीक है, कीटोन में अगर इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है और परऑक्सी एसिड में अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, तो याद रखना रेट ऑफ रिएक्शन बहुत बेहतरीन होगा। तो जैसे ये कीटोन है और अब ये साइक्लिक की बारी है, तो साइक्लिक कीटोन्स में हमेशा रिंग एक्सपैंड हो जाएगी, यानी कि ये कितने कार्बन एटम की, अ, साइक्लिक रिंग है? पांच, तो पांच का क्या एक बढ़ जाएगा छह। और ऑक्सीजन एटम इंसर्ट कहाँ होगा? जहां बल्कीनेस ग्रुप ज्यादा है, यहां बल्कीनेस है, यानी कि इंसर्शन या तो यहां हो सकता था या तो यहां हो सकता था। ये बल्कीनेस है, ये टू डिग्री या थ्री डिग्री, थ्री डिग्री को नहीं, वन टू, टू डिग्री को करस्पॉन्ड कर रहा है, ये वन डिग्री को करस्पॉन्ड कर रहा है, बल्कीनेस इधर ज़्यादा है, तो हम ये कह सकते हैं बच्चों, तो ओ यहाँ पे इंसर्ट होगा और रिंग एक्सपेंड हो जाएगी, फाइव मेंबर्ड रिंग सिक्स मेंबर्ड में कन्वर्ट हो जाएगी और आपको कुछ इस तरीके से आंसर दिखाई देगा ये। उसी तरह ये सिक्स मेंबर्ड कीटोन है, साइक्लिक कंपाउंड है और यहाँ पे कोई भी ग्रुप्स नहीं लगे हैं, तो कहीं पे भी चाहे इस जगह चाहे इस जगह ऑक्सीजन इंसर्ट हो जाएगा। बस ध्यान क्या रखना है, सिक्स मेंबर्ड सेवन मेंबर्ड में कन्वर्ट हो जाना चाहिए। और इसको कैप्रोलैक्टोन बोलते हैं। एट्थ क्वेश्चन, कीटोन है, इसके बगल में मिथाइल और यहाँ पे साइक्लोप्रोपाइल है, ये ज़्यादा बल्कि है, बल्कि वाला विजयी प्राप्ति होता है।
plus C H three C O H. अब यहाँ पे दोनों तरफ बेंजीन है, सर ये तो आपने फंसा दिया। नहीं बेटा, ये देखो, electron releasing group in ketone will favour the rate of the reaction. ये electron releasing group O C H three इस बेंजीन के साथ जुड़ा है, यानी कि ये ज्यादा शक्तिशाली है, तो ऑक्सीजन इसी की तरफ आएगा यहां पे। याद रखना ये छोटी-छोटी बातें होती हैं। यहां अगर पुट कर दिया होता तो सवाल गलत। यह देखो कितना बेहतरीन है, सी डबल बॉन्ड हो है, इसके बगल भी बेंजीन, इसके बगल भी बेंजीन, इसके यहाँ पे भी ग्रुप है, इसके यहाँ पे भी ग्रुप है, लेकिन ये माइनस आर माइनस आई दिखाता है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग, और ये प्लस आर माइनस आई दिखाता है, यानी कि प्लस आर की वजह से इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप भी है। तो किसकी तरफ होगा बेटा ऑक्सीजन? क्लोरीन वाले बेंजीन की तरफ, यानी कि ये बनेगा प्रोडक्ट। क्लियर? ऑक्सीजन किधर है बेटा? इस तरफ है, Cl की तरफ, क्योंकि यहाँ पे क्या है प्लस आर ग्रुप, यहाँ क्या है माइनस आर ग्रुप। किसकी बात सुनेगा? Electron releasing group. ये देखिए बहुत उम्दा केस आया है यहाँ पे, क्या है डबल बॉन्ड ओ और सी डबल बॉन्ड सी, पर एसिड में डबल बॉन्ड ओ को नहीं छुएगा, because C double bond C is more reactive than C double bond O, इसलिए वो टूट जाएगा और इंसर्शन होगा ऑक्सीजन का इस तरह से, ये ठीक है। तो अब वक्त आ चुका है कि मैं आपको इस पर बेस्ड क्वेश्चन दूं और आप लोग उसका मुझे आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके डालिए, and I will tell you the answer is right और रॉन्ग। तो ये रहा बच्चों आज का आपका D P P twelfth का क्वेश्चन, और यकीन मानिए सारे अच्छे क्वेश्चंस तो मैं आपको करवा ही चुका हूँ। एक बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका फटाफट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में पोस्ट करिए, ठीक है। स्टे ट्यून्ड टू chemistry ka sagar बाय सागर बड़जात्या। मिलते हैं नेक्स्ट डीपीपी में।